दोस्तों, Luviena Lodh ने अपने हर वीडियो में कहीं ना कहीं Kumkum Saigal, अपने हस्बैंड सुमित सब्बरवाल और साथ ही में उन्होंने भट्ट फैमिली को काफ़ी अक्यूज़ किया है। लेकिन मैं आपको बता देती हूँ, आप लोगों को जो लगता है, आखिरकार एक स्टोरी तो हमने सुन ली लवीना की, अब दूसरी तरफ की अगर स्टोरी में बात करूँ तो इस वक्त जो है Kumkum Saigal ने Luviena Lodh को लीगल नोटिस दिया है, जहां पर वो कह रही हैं कि उन्होंने कंप्लेंट जो फाइल की है अगेंस्ट लवीना, वो उन्होंने जो है उसे लाइक डिजिटली फॉर्म किया है, स्कैन डॉक्यूमेंट करके, एंड वहाँ से वो सबमिट कर रही है जस्ट because कि उनके बेटे को कोरोना वायरस हो चुका है और उनकी फैमिली जो है वो क्वारंटाइन है 14 डेज़, और उनका कहना है कि इसी चीज़ का जो है लवीना फ़ायदा उठा रही है। उनको पता है कि ऐसे वक्त में उनकी फैमिली बाहर निकल नहीं सकती है, तो इसीलिए उन्होंने उनके ऊपर डिफेमेशन और साथ ही में जो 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 FIR और इंटरव्यूज़ दे रही है, मीडिया के सामने आ रही है, जस्ट because उनकी फैमिली इस वक्त नहीं आ सकती होम क्वारंटाइन की वजह से। एंड उन्होंने कहा ऐसे वक्त में भी उन्होंने को डिजिटली कंप्लेन करने का सहारा लेना पड़ा और उन्होंने मेल के थ्रू अपनी जो है कंप्लेन रजिस्टर्ड की है, फाइल की है अगेंस्ट Luviena Lodh. उनका कहना है Kumkum Saigal का कि उनकी पूरी फैमिली जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, उनका डेफिनेटली नहीं जम रहा था 2016 में शादी के कुछ महीनों बाद, एंड तब से वो लोग अलग हो गए। लेकिन जस्ट because वो घर उनके नाम पे था, उनको उनके साथ नहीं रहना था हस्बैंड को, इसीलिए वो अलग हो गए। लेकिन ये अपना घर छोड़ने को तैयार ही नहीं थी, शादी में नहीं जम रहा है, स्टिल उनको वो जगह चाहिए थी और वो घर किसी और के नाम पे था। सिर्फ शादी के कुछ समय बाद ही जो है लवीना और उनके बेटे उस घर में रह रहे थे। तो उन्होंने ये सारी चीज़ें कह के वो अभी अपना घर चाहती हैं और वो चाहती हैं कि लवीना अब उनकी लाइफ से हट जाए। और लवीना ने कॉन्स्टेंटली उनको बहुत परेशान किया है भट्स को, और अननेसेसरी भट्स को इसके बीच में ड्रैग किया जा रहा है, क्योंकि ये जो है सबरवाल का है, फैमिली लुक का मैटर है, लुकआउट है, इसमें भट्स का कोई लेना देना नहीं है। ये सारे जो चीज़ें हैं ये Kumkum Saigal की तरफ से आई हैं, जिसके ऊपर अभी तक लवीना ने कुछ नहीं कहा है, बट आने वाले वक्त में डेफिनेटली वो Kumkum Saigal के भी सवालों का जवाब देंगी। एंड साथ ही में ये अब केस कितना लंबा जाएगा और अब इसमें क्या क्या नए नए चीज़ें सामने आएंगी, क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स आएगा, ये तो वेल अब वक्त ही बताएगा। लेकिन जी हाँ, Kumkum Saigal ने फाइनली उनका नाम लिया जा रहा था, इसीलिए उन्होंने अपना जवाब दिया और Kumkum Saigal ने तोड़ी चुप्पी।